So hey guys, आज के इस वीडियो में दो अपडेट्स हैं जिसपे सबसे पहले एयरटेल ने अपने कुछ प्लान्स को बिल्कुल फ्री कर दिया है और दूसरा अपडेट है Amazon Prime से रिलेटेड, जो Amazon के प्राइम मेंबर्स है उनके लिए एक छोटा सा बैड न्यूज होगा। डिटेल में दोनों कवर करेंगे, सो प्लीज इस वीडियो को जरूर जरूर एक लाइक कर दीजिएगा। So let get straight to the video. So इस वीडियो में एक छोटा सा अनाउंसमेंट है जो हमारे चैनल से रिलेटेड है, तो ये मैं वीडियो के लास्ट में कवर करूंगा। तो अगर आप हमारे रेगुलर सब्सक्राइबर हैं तो प्लीज उस अनाउंसमेंट को सुनिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे मैं शेयर करने वाला हूं। तो चलिए अपडेट्स के बारे में बात करते हैं, क्या क्या अपडेट्स आए हुए हैं। तो सबसे पहले हम लोग एयरटेल के अपडेट के बारे में बात करेंगे। इन्होंने अपने ट्विटर हैंडल में शेयर किया है कि कोविड को ध्यान में रखते हुए उन्होंने 55 मिलियन कस्टमर्स को 49 रुपीस का जो रिचार्ज होता है वो बिल्कुल फ्री में दे रहे हैं। आप सभी लोग पता है कि एयरटेल का एक सिम है, उसे एक्टिवेट रखने के लिए आपको एटलीस्ट 49 रुपीस का रिचार्ज करना ही होता है, जिसमें क्या है कि आपको थर्टी एट रुपीस का टॉक टाइम मिलता है और 100 एमबी का डाटा मिलता है। तो ये आपको एक्टिवेट करना ही पड़ता है अगर आपको सिम चालू रखना है। तो अभी क्या है कि ये लोग 55 मिलियंस जो कस्टमर है उनके, उनको ये लोग बिल्कुल फ्री में दे देंगे, आपको रिचार्ज करने की जरूरत नहीं है। 49 रुपीस का रिचार्ज एक्टिवेट आपके मोबाइल नंबर में कर दिया जाएगा। दूसरा है कि ये लोग डबल बेनिफिट्स वाला भी प्लान दे रहे हैं। अभी हाल ही में जियो ने भी जियो फोन यूजर्स के लिए डबल बेनिफिट वाला लाया। सेम यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है कि अगर आप 79 रुपीस का रिचार्ज करते हैं तो आपको बदले में एक 79 रुपीस का रिचार्ज और दे दिया जाएगा। तो ये बहुत ही बड़ा रिलीफ है एयरटेल की तरफ से कोविड को ध्यान में रखते हुए। वैसे इन्होंने एक बात यहाँ पे बताया है कि ये जो फ्री रिचार्ज ये लोग दे रहे हैं मोस्टली इन रूरल इंडिया, यानी कि जितने लोग जो है विलेज एरिया से बिलोंग करते हैं उन लोगों को ये 49 रुपीज का जो रिचार्ज है वो बिल्कुल फ्री में दिया जाएगा, जिसमें 55 मिलियन पर्सन्स को ये फ्री में मिलने वाला है। तो एयरटेल का अपडेट था, मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। आप लोग कमेंट करके बताएं कि आप लोग एयरटेल का सिम यूज करते हैं या नहीं करते हैं, तो डेफिनेटली आपको ये मिल जाएगा। तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको ये फ्री रिचार्ज मिला या नहीं मिला। चलिए हम लोग दूसरे अपडेट के बारे में बात करते हैं। ये हमारा आ रहा है Amazon Prime से रिलेटेड। आप सभी लोग पता है कि Amazon Prime आपको फ्री में ट्रायल भी देती है और एक महीने का प्लान भी देती है। लेकिन अभी देखो गैजेट्स 360 ने भी ये पोस्ट किया कि अभी क्या है कि Amazon Prime free subscription और एक महीने के प्लान को यहाँ पे क्लोज कर रही है, यानी कि अब आप फ्री में Amazon का सब्सक्रिप्शन नहीं ले सकते हैं और एक महीने का जो प्लान समथिंग एक सौ उनतीस रुपया का जो आता था वो अब आपको देखने को नहीं मिलेगा। अभी आप अगर Amazon के सेक्शन में जाएंगे तो देखिए आपको दो ही प्लान मिलेगा, एक है आपका तीन महीने का जो है तीन सौ उनतीस रुपया का और एक है आपका एक साल का जो कि आपका नौ सौ निन्यानवे रुपया का है। तो अगर अभी आपको Amazon का प्राइम मेंबरशिप लेना है तो आपको यही दो प्लान चूज करना पड़ेगा, फ्री वाला और एक महीने वाला को क्लोज कर दिया गया है। रीजन क्या है, देखिए रीजन यहाँ पे अच्छे से बताया गया है कि अभी आरबीआई का जो गाइडलाइन था कि ऑटो डेबिट वाला जो सिस्टम चल रहा था उसी को ध्यान में रखते हुए ये सिस्टम को अभी Amazon ने क्लोज किया है और ये टेम्पोररी क्लोज है, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि ये लाइफ टाइम के लिए क्लोज कर दिया गया है। हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में एक्टिवेट कर दिया जाएगा। लेकिन जो अपडेट था मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि अभी आप करंटली कौन से प्लान को एक्टिवेट करके रखे हुए हैं Amazon Prime में, क्योंकि फ्री वाला और एक महीने वाला अभी क्लोज कर दिया गया है।
चलिए अब मैं कुछ यहाँ पे बात करता हूँ जो मैंने आपको बोला था कि चैनल से रिलेटेड हम लोग कुछ अनाउंसमेंट करेंगे। तो देखो अभी मैं आपको कट टू कट बात करता हूँ क्या है कि एक्चुअल में अभी जो मैंने आपको अपडेट्स बताया, जैसे एयरटेल का भी अपडेट मैंने बताया, मुश्किल से एक मिनट लगा होगा इसे बताने में। तो ये क्या है ना कि ये अपडेट कल आया हुआ था, तो मैं इसे कल वीडियो बना के नहीं दिया। इसके पीछे एक रीजन है कि आप हमारे जो चैनल Technical Kaifi जो चैनल है इसको देखोगे तो मैं शुरू से ही हर एक वीडियो को ऐसा बनाने का कोशिश किया हूं कि अगर एक साल के बाद भी कोई बंदा उस वीडियो को क्लिक कर रहा है तो वो उस वीडियो से कुछ सीख कर जाए। तो ये सब जो अपडेट आता है ना, एक मिनट का ही रहता है, सब पांच मिनट तो नहीं ना खींच सकते हैं। तो अभी क्या है ना कि ये सब टॉपिक बनाने में मैं थोड़ा सा डिले कर देता हूं, वेट करता हूं कि दो तीन अपडेट आ जाए तो मिला जुला करके तीन चार अपडेट का एक वीडियो बना के दे दूंगा। प्रीवियस वीडियो में मैंने ऐसे ही किया। लेकिन बात यह है कि कुछ लोग कमेंट करते हैं कि अपडेट तो हमें कल ही मिल गया था, कल पता चल गया था, आप इतने लेट वीडियो बना के दे रहे हो। तो देखो इसका पीछे यही रीजन है कि अपडेट छोटा होता है, एक वीडियो बना के देना पॉसिबल नहीं है। मैं इंतजार में रहता हूं कि दो तीन अपडेट्स इकट्ठे मिल जाए तो तीन चार बना करके वीडियो आपको दे दूं, ताकि जो भी देखे तो उनका ज्यादा यहाँ पे बेनिफिट हो जाए। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब मैं सोचा हूं कि एक नया चैनल क्रिएट करता हूं। वैसे ये चैनल पहले से ही क्रिएट है, Technical Kaifi 2.0। अभी इसका हमने नाम चेंज कर दिया है Techy Kaifi. आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा इस चैनल का, प्लीज उस चैनल को जाके सब्सक्राइब करिए, क्योंकि जो भी छोटा मोटा वो अपडेट आएगा मैं विद इन आपको 10 मिनट के अंदर उसमें वीडियो बना करके दूंगा। तो इससे क्या है कि आपको अपडेट्स भी पता चल जाएगा और इस चैनल में जो हमारा रेगुलर कंटेंट चल रहा है, जो एजुकेशनल पर्पज से हम लोग बना रहे वीडियो, वो भी चलता रहेगा। तो अपडेट्स के लिए, जो भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए उस चैनल को आप लोग जाके सब्सक्राइब करिए। और ऐसा बिल्कुल नहीं कि हम लोग अगर दो दिन के बाद आपको वीडियो बना के दे रहे हैं तो हम लोग को दो दिन के बाद अपडेट पता चला है। देखो आप लोग का इतना सपोर्ट अच्छा बन गया इस चैनल पे कि अभी क्या है ना कि ब्रांड्स जब भी कोई अपडेट लॉन्च करती है ना, पर्सनली हमें ईमेल करके बताती है कि हमने इस तरीके का अपडेट किया है, आप वीडियो बना करके दे सकते हैं। तो विद इन पांच मिनट के अंदर हमें मेल रिसीव हो जाता है ब्रांड्स के तरफ से कि ये अपडेट आया हुआ है। तो बहुत ही क्विक ये सब होता है, लेकिन वही प्रॉब्लम है कि मैं इंस्टेंट वीडियो बना के नहीं दे पाता हूं। तो जब भी ऐसा छोटा अपडेट आएगा अब उसी चैनल में मिलेगा, Techy Kaifi, जरूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इस चैनल में हम लोग थोड़ा लॉन्ग टर्म पे जा रहे हैं, हम लोग थोड़ा लंबे टॉपिक्स कवर करेंगे ताकि इस चैनल का वो वैल्यू बना रहे कि एक साल के बाद भी बंदा अगर कोई वीडियो क्लिक करे तो वो कुछ सीख करके जाए। ये सब अपडेट क्या है कि दो तीन दिन में सभी लोगों को पता चल जाता है, फिर उस वीडियो, फिर उस वीडियो का वैल्यू नहीं रहता है। तो that's why मैं उस अभी जो है टॉपिक को थोड़ा सा डिवाइड कर दे रहा हूं। Techy Kaifi हमारा चैनल है, सब्सक्राइब करिए। वहीं पे अब आपको ये छोटा मोटा जो भी अपडेट्स आएगा मैं विद इन अ फाइव मिनट के अंदर आपको वीडियो बना के देने की कोशिश करूंगा। तो ये था आज की वीडियो, मैंने कुछ आपको अपडेट्स बताए और मेरा ये जो थॉट है ये कैसा है आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। क्या मैं जो सोच रहा हूँ ये सही कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ, जैसा आप लोगों का रिस्पॉन्स रहेगा उसी बेसिस पे करेंगे। तो यही था आज की वीडियो। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा प्लीज वीडियो को लाइक करें। इसी तरीके से इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।